It expectantly awaited her arrival और दुनिया उसकी प्रतीक्षा कर रही थी। एक्सपेक्टेंटली उम्मीद के साथ। टू एक्सपेक्ट मतलब उम्मीद। I expect a reply from you मैं आपसे एक उत्तर की प्रतीक्षा कर रहा हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ। प्रतीक्षा नहीं, उम्मीद करना। I expect a good answer from you मैं तुमसे एक अच्छे उत्तर की उम्मीद कर रहा हूँ। I expect you will complete your work by evening मैं उम्मीद करता हूँ कि शाम तक तुम अपना काम पूरा कर लोगे। सो टू एक्सपेक्ट मतलब और उससे बना expectantly it expectantly awaited her arrival ये जो दुनिया है, वह उम्मीद कर रही थी कि वो आएगी। She saw herself riding there behind Joff वो एक कल्पना की उड़ान शुरू होती है। अब वो कल्पना की दुनिया में जाने लगती है और देखती है, महसूस करती है कि मैं जॉफ के साथ मोटरसाइकिल में बैठी हूँ पीछे riding behind Joff. To ride मतलब बैठना। I am going for a ride मतलब मैं घूमने जा रहा हूँ। मोटरसाइकिल में या कार में या साइकिल में या स्कूटर में, इसे I am going for a ride. He is riding on the horse वह घोड़े के ऊपर बैठा हुआ है। ऊपर बैठना वो राइड कहलाता। और राइड का मीनिंग होता है I am going for a ride मतलब घूमना। तो देखिए राइड शब्द का कंटेक्स्ट के अनुसार कैसे मीनिंग बदल रहा है। तो यहाँ पे लेखक ने अपनी कहानी के माध्यम से ऐसे बहुत से शब्दों का उपयोग किया है जिसका कंटेक्स्ट में एक अर्थ है और नॉर्मल में दूसरा अर्थ है, सामान्य रूप में उसके शब्दों के दूसरे अर्थ। यहाँ भी देखिए राइड का, it expectantly awaited arrival, she saw herself riding there behind Joff. उसको वो अब कल्पना करने लगी कि मैं जॉफ के पीछे बैठी हूँ मोटरसाइकिल में और वहाँ जा रही हूँ, और जॉफ क्या कर रहा है? Joff wore new shining black leather, और जॉफ जो है एक नया शानदार चमकता हुआ काले चमड़े का एक जैकेट पहना हुआ है। और वो खुद क्या पहनी है? A yellow dress with a kind of cape that flew out behind. और वो खुद एक येलो पीले रंग का कपड़ा पहनी हुई है जिसका लबादा है पीछे। केप मतलब लबादा, लंबा थोड़ा निकला हुआ। वो ये सब कल्पना हो रही है that Joff is riding a mobike, I am sitting behind him, we are going places, we are going places. हम अलग अलग जगह हम घूमने जा रहे हैं और इसीलिए कहानी का शीर्षक क्या है? Going places. देखिए कैसे अब वो गोइंग प्लेसेस वाली बात शुरू होती है। अलग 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 जगह जाना, that is going places.
और वो खुद स्वयं एक सुंदर सा पीले रंग का कपड़ा पहनी हुई है जिसका एक लबादा है लंबा सा पीछे निकला हुआ, और आ, मोटरसाइकिल में लड़का एक हीरो जैसा बैठा हुआ है, काले जैकेट जो चमक रहा है ऐसा जैकेट पहना हुआ। कितना सुंदर वर्णन है। उम्मीद है कि आप भी मेरे साथ इस दृश्य की यात्रा में साथ हैं। यू आर ऑल्सो, आपको भी एक कल्पना करना है, ये सब कल्पना की उड़ान है। And with a kind of cape that flew behind her, there was the sound of applause as the world rose to greet them. और बहुत तालियां बजती हैं, उसको लगता है बहुत तालियां बज रही हैं। साउंड ऑफ अप्लॉज, अप्लॉज माने ताली, A double P L A U S E, और उसी से बना टू अप्लॉड। टू अप्लॉड मतलब ताली बजाना। And the world will applaud you if you come first. यदि तुम पहला आओ तो दुनिया तुम्हारे लिए ताली बजाएगी। तो ताली बजाना के लिए शब्द है टू अप्लॉड। तो यहाँ पे उसने सुना तालियों की गड़गड़ाहट और ऐसा लगा कि मानो पूरी दुनिया उसको ग्रीट करने के लिए, उसका स्वागत करने के लिए खड़ी हो गई हो। The whole world rose to greet them. Rise माने उठना, राइज का पास्ट टेंस है rose. Rose to greet, greet करना मतलब स्वागत करना, नमस्ते करते हुए स्वागत करना। So the whole world stood up to greet her with applause. ये सब कल्पना हो रही है, बड़ी सुंदर कल्पना है। He sat frowning at the only component. He sat frowning at the oily component he cradled in his hands. एक और सोफी पता नहीं किस दुनिया में चली गई थी सोचते सोचते, जब वो उसने जॉफ को देखा मोटरसाइकिल को टिंकर करते हुए एक पार्ट को। वहीं दूसरी ओर <coughs> जॉफ क्या कर रहे थे? जॉफ चेहरे में एक गुस्सा लाया हुआ था। फ्राउन करना मतलब त्योरियां बनाना। यहाँ पे जो लकीर जब आ जाती है गुस्से में तो उसे कहते हैं frown. Why is there frown on your forehead? तुम्हारे माथे में ये सब लाइनें क्यों आई हैं? मतलब तुम गुस्सा क्यों कर रहे हो, किस बात की चिंता कर रहे हो? चिंता में आती है लाइनें या गुस्से में आती? सो जॉफ क्या कर रहा था? Joff was sitting frowning at the oily component. Component मतलब पार्ट ऑफ मशीन। किसी भी मशीन के किसी भी पार्ट को कंपोनेंट बोलते हैं।
चाहे वो कंप्यूटर का कंपोनेंट हो, चाहे मोबाइल का कंपोनेंट हो, या गाड़ियों का कंपोनेंट हो, या किचन के इंस्ट्रूमेंट का कंपोनेंट हो, किसी भी <clears throat> machine के पार्ट को कंपोनेंट बोलते हैं। So he sat frowning at the oily component he cradled in his hand. Cradle मतलब क्या होता है? वैसे तो क्रैडल का अर्थ होता है झूला, लेकिन यहाँ पे क्रैडल का अर्थ क्या हुआ? झूले जैसा जो हाथ में रखा हुआ था। कंटेक्स्ट में मीनिंग है। तो क्रैडलिंग इन his hand, उसके हाथ में जो उसने कंपोनेंट रखा था वो ऑयली था, तेल तेल लगा था, और उसको देखते हुए वो एक तरीके से फ्राउन कर रहा था, गुस्सा कर रहा था या चिंतित था। As though it were a small dumb animal and he was willing it to speak. और ऐसा लग रहा था मानो वो जो उसके हाथ में है वो कोई एक, एक गूंगा जानवर है जिससे वो कुछ बुलवाना चाह रहा है। उसकी हरकत के बारे में सोफी बोल रही है कि मेरा भाई जॉफ जो है वो हाथ में तेल जैसा कुछ सामान रखा हुआ था, ऑयली कंपोनेंट, और उसको ऐसा देख रहा था, फ्राउन कर रहा था, मानो वो उससे कुछ बुलवाना चाहता है। और वो जो हाथ में जो चीज़ थी, मानो वो कोई सा ऐसा जानवर है जो डम्ब है, डम्ब मतलब गूंगा, as if it were a dumb animal and he wanted it to speak. और वो चाह रहा था कि ये कुछ बोलेगा। इतने में सोफी क्या बोलती है, जब जॉफ ऐसा कर रहा था, अपने काम में व्यस्त था, सोफी ने कहा, I met Danny Casey, I met Danny Casey. ये डैनी कैसी कौन है? और जैसे ही डैनी कैसी उसने कहा, so he looked around abruptly, एकदम अचानक, एब्रप्टली मतलब अचानक, एकदम वो डैनी कैसी नाम सुनते वो चौंक गया और उसने पूछा कहाँ? सोफी बोलती है in the arcade. Funnily enough, एक तरह की जगह, एक बाजार होती है, वहां मैंने देखा और बड़ा अजीब लगा मुझे। फनीली इनफ, फन मतलब मजाक और फनी मतलब विचित्र, फन माने मजाक और फनी मतलब विचित्र। That girl is looking very funny, वो लड़की बड़ी अजीब लग रही है। His behaviour is very funny, उसका व्यवहार बड़ा विचित्र है। उसी से बना फनीली इनफ, बड़ा अजीब लगा मुझे, funnily enough that he was seen in the arcade.
ये घटना क्यों, क्या हो रही है? सोफी बोलती है कि मैंने डैनी कैसी को देखा जिससे वो चौंक जाता है ऐसा सुन के। जैसे ही उसने कहा, अभी तक तो पूरा ध्यान जॉफ का अपने काम पे था, पार्ट को देख रहा था, उसमें व्यस्त था, लेकिन जैसे ही सोफी ने कहा मैंने डैनी कैसी को देखा, तुरंत उसका माथा ठनका, उसने मुड़ा और पूछा कहाँ? तो सोफी ने कहा मैंने उसे आर्केड में देखा। बड़ा अजीब है, आर्केड में मेरे को मिल गया। तो सोफी के इस ऐसा कहने पर जॉफ फिर तुरंत बोलता है इट्स नेवर ट्रू, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि तुम उसे वहाँ देखे हो। ऐसा क्यों हुआ? मैं आपको बता दूँ, Danny Casey is a very famous football player, excellent football player, world famous football player, जो यूरोपियन लीग और बड़े-बड़े फुटबॉल टूर्नामेंट में अपने कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। और उसके कंट्री का क्या नाम है? आयरलैंड। आयरलैंड कहाँ है? देखेंगे इंग्लैंड का एक हिस्सा, एक स्वतंत्र देश की तरह उसका अस्तित्व है, लेकिन वो है वैसे ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा। आयरलैंड, आयरलैंड की राजधानी है डबलिन। नक्शे में देखिए आयरलैंड। आयरलैंड का जो क्लब है, आयरलैंड की जो फुटबॉल टीम है, वर्ल्ड फेमस टीम है। Irish football is of a very high level football. तो फुटबॉल का ये प्रसिद्ध खिलाड़ी डैनी कैसी, जो अपने देश के लिए या इंटरनेशनल मैचेस 150 खेल चुका था, उसके बारे में जैसी सोफी ने कहा कि मैंने डैनी कैसी को देखा, एकदम ये चौंक गया। कहाँ? इसने कहा आर्केड में। तो इसने कहा इट्स नेवर पॉसिबल, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो सोफी ने कहा हाँ मुझे भी ऐसी लगा, I did to. तो उसने कहा क्या तुमने पापा को बताया? You told dad about Danny Casey? She shook her head. उसने कहा नहीं बताया। चेसन एट his unawareness. चेसन मतलब अपनी गलती को समझते हुए। चेसंड हो जाना मतलब थोड़ा समझदार हो जाना। C H A S T E N E. Chasten करना मतलब थोड़ा उसको, आ, आ, थोड़ा उसको साफ सफाई कर देना। तो चेसंड इन हिज अनअवेयरनेस, अपनी अज्ञानता की गलती महसूस करते हुए उसने कहा, she shook her head, उसने सिर हिलाया। चेसंड एट his unawareness, उसकी अज्ञानता की महसूस करते हुए, that he was always the first to share her secret, वो हमेशा अपने सीक्रेट He was always the first to share her secret. Sophie सोचती थी, सोफी का मानना था कि हमेशा मेरे बारे में मैं सबसे पहले अपने बारे में उसी को ही बताती हूँ। किसको? अपने भाई को, जिसका नाम जॉफ था। ये ऐसा बात क्यों कह रहे हैं लेखक? क्योंकि जॉफ ने सवाल पूछा, क्या तुमने डैडी को बताया? जैसे ये सवाल होता है वैसे ये शांत हो जाती है, अपनी गलती महसूस करती है। एट the unawareness, उसकी अज्ञानता पर हुई गलती को महसूस करती है और ये लगता है उसे कि जॉफ को तो मैं हमेशा अपनी बात सबसे पहले बताती हूँ। तो जॉफ कहता है I don't believe it, I don't believe, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। तो ये कहती है Sophie, there I was looking at the clothes in the Royals window. वहाँ आर्केड में मैं कपड़ों को देख रही थी, एक दुकान के रॉयल्स विंडो, रॉयल्स के खिड़की में क्लोथ्स कपड़ों को देख रही थी, जब कोई आया और मेरे पीछे खड़ा हो गया। अब देखिए कल्पना की उड़ान कहाँ जा रही है। ये सब हो नहीं रहा है, ये सब कल्पना। एक कल्पना थी बटीक की, एक कल्पना थी बटीक मैनेजर बन जाने की, पैसा कमाने थी, एक कल्पना की उड़ान थी किशोरावस्था की कल्पनाओं की बात हो रही है, एक्ट्रेस बनने की। एक कल्पना थी कि मैं एक्ट्रेस भी बनूंगी और उसके साथ ही साथ मैं फैशन डिज़ाइनर कपड़े भी बेचूंगी। उसके बाद अब देखिए यहाँ कल्पना की दूसरी उड़ान शुरू होती है। अब वो कहती है कि मैंने डैनी कैसी को देखा, वो मेरे पीछे खड़ा था। वो कल्पना कर रही है कि मोटरसाइकिल में मेरा भाई मुझे ले जा रहा है, काले जैकेट पहना हुआ है, आदि आदि। ये सब कल्पनाएं हैं और ये कल्पनाएं इस उम्र के लोगों में आती हैं। जब मैं वहाँ कपड़ों को देख रही थी तो मेरे पीछे कोई आया। Someone came and stood beside me. Beside मतलब बाय the side of, के बाजू में। बाय the side of मतलब के बाजू में। You stand beside me, तुम मेरे बाजू में खड़े हो। तो बिसाइड और बिसाइड्स दो अलग शब्द हैं। B E S I D E S, besides मतलब बिसाइड this के बदले में, और बिसाइड मतलब के बाजू में। एक का मतलब है के बदले में और दूसरा है के बाजू में। यहां पर बिसाइड शब्द है।
बिसाइड्स मतलब के अलावा, के बदले नहीं, के अलावा। You will go besides Ram, Ram के साथ तुम भी जाओगे। And you are standing beside Ram, मतलब राम के बाजू में तुम खड़े हो। तो ये बिसाइड और बिसाइड्स में अंतर स्पष्ट हो गया अब आपको। अब यहाँ हम बढ़ते हैं, कहते हैं ही स्टूड बिसाइड मी, मेरे बाजू में खड़ा था। And I looked around and who should it be but Danny Casey. और मैंने फिर आसपास देखा कौन खड़ा है। जब मैं कपड़े देख रही थी तो ऐसा लगा कोई बाजू में खड़ा हो गया, तो मैं ऐसा देखी तो मुझे डैनी कैसी दिख गया। तो मेरे कपड़े को देखने के दौरान दुकान में रॉयसी में जो कपड़े में देख रही थी उस दौरान जो मेरे बाजू में हलचल हुई उससे मैं मुड़ी तो और कौन हो सकता था, वो डैनी कैसी था। मुझे आश्चर्य हुआ। इतना सुनने के बाद जॉफ कहता है all right, what is he look like. अच्छा ठीक है, तुमने जो कहा मान लिया, वो कैसा दिखता है वो जरा बताओ थोड़ा। ओह come on, you know what he looks like. तुम्हें मालूम है जॉफ, तुम्हें मालूम है वो कैसा दिखता है। Sophie says close to I mean, अच्छा किसके जैसा दिखता है थोड़ा बताओ तो। वो जानना चाह रहा था कि सोफी ने वास्तव में देखा है या गप मार रही है, तो इसलिए उसने पूछा close to I mean. Close to का मतलब बंद करना नहीं, क्लोज मतलब बंद, क्लोज टू मतलब उसके जैसा दिखने वाला कोई निकटतम व्यक्ति कौन था। You are standing close to me, तुम मेरे बहुत निकट खड़े हो। He standing close to his father, निकट खड़ा हुआ है, तो निकटता, तो उससे निकट किसी का चेहरा मालूम हो तो बताओ। Close, close to I mean. Sophie कहती well he has green eyes, उसकी हरी आंखें हैं, जेंटल आईज, बड़ा सौम्य दिखता है, आंखें बड़ी सौम्य हैं, बहुत तेज चमक वाली नहीं है। And he is not tall as you think, और वो उतना ऊंचा नहीं जैसा तुम सोचते हो। ऐसा कहते हुए सोफी अब कुछ कहानी बनाई जा रही है। वो बोलती है, हाँ, जब उसने जॉफ ने उसको खोदने की कोशिश की तो सोफी अब क्या बोले, तो उसने कुछ कहानी बनानी शुरू की। उसकी हरी हरी आंखें हैं और बड़ी प्यारी आंखें हैं, बड़ा अच्छा दिखता है, सौम्य है, आ, वो तुम्हारे जितना ऊंचा भी नहीं है। ऐसा बोलते चली गई। She wondered if she should say about his teeth. उसे, उसे, आ, उसे समझ में नहीं आया कि वो उसके दांतों के बारे में बोले कि ना बोले, लेकिन अंत में फिर नहीं बोला। बट डिसाइडेड अगेंस्ट it, दांतों के बारे में नहीं बोला। She wondered if she should speak about his tooth, but stayed away from speaking about it.
Decided against it. जब ये बातचीत चल रही थी उस दौरान दूसरे कमरे में जो पिताजी थे वो बाथरूम चले गए थे और नहा के निकल रहे थे। Their father had washed. When he came in and his arms were shiny and pink. अब पिताजी अब तक इतनी देर में पिताजी नहा चुके थे और कमरे में आए और उनका शरीर चमक रहा था, शाइनी चमक रहा था और गुलाबी। And he smelled of soap, और शरीर से सोप की खुशबू आ रही थी। नहा के आए थे, सोप लगाए थे, साबुन से नहाए थे, स्वाभाविक है खुशबू तो आएगी है। तो ये देखिए दृश्य का कितना सुंदर वर्णन हो रहा। आने के बाद ही स्विच्ड ऑन द टेलीविजन, वो टीवी ऑन कर देते हैं। Tossed one of the little Derek's toys from his chair onto the sofa और and sat down with a grunt. Grunt मतलब एक गुर्राने वाली आवाज, ऐसी वाली जो आवाज है उसे ग्रंटिंग कहते हैं। तो ग्रंट करते हुए वो बैठ गए, लेकिन बैठने के पहले उन्होंने ज़मीन में कुछ डेरेक का एक खिलौना था उसको उठा के सोफा में फेंक दिया। Switched on the television, tossed one of his little Derek toys. Toss करना मतलब उठा देना। एक तो होता है क्रिकेट में आपने देखा टॉस करना, टॉस करने का मतलब क्या होता है? उछालना, उससे बना है टॉस, तो उछालना। तो उन्होंने उस खिलौने को उछाल दिया। कहां पर? Tossed one of little Derek things from his chair into this sofa. जिस कुर्सी में बैठ रहे थे वहां पे वो सामान रखा हुआ था, बैठने के लिए उन्होंने उसके डेरेक के सामान को उठा के सोफे में फेंक दिया, टॉस कर दिया। And sat down with a grunt, और थोड़ा गुर्राते हुए बैठ गए। आवाज़, गुर्राना मतलब गले से आवाज़ निकलती हुई, खखारना जिसको हम कहते हैं ना कई बार, वो भी ग्रंटिंग है। अब जब वो बैठे तो जॉफ शुरू हो जाता है। जॉफ कहता है, सोफी मेट डैनी कैसी? Sophie wriggled where she was sitting at the table. Wriggle करना मतलब थोड़ा सा एडजस्ट होना, थोड़ा सा जगह बनाना। Sophie wriggled where she was sitting at the table. Table के जिस कोने में बैठी थी वहाँ पर वो थोड़ा सा हिलने डुलने लगी, थोड़ा सा अपनी पोजीशन बनाने लगी। कब? जब जॉफ जोर से बोलता है, सोफी मेट डैनी कैसी? जैसे उनके पिता ने सुना, her father turned his head on his thick neck to look at her. His expression was one of disdain.
डिसडेन मतलब नाराज़गी, गुस्सा। Her father turned his head on his thick neck. उसके पिताजी जैसे जॉफ ने कहा कि वो डेनी कैसी से मिले पापा मालूम है, पिताजी का गला, पिताजी ने अपना गर्दन मोड़ा, ऐसी गर्दन जो भारी थी, थिक नेक, गला भरा हुआ था और गाल भी तो गोल मटोल थे। He was roly poly kind of thing. So to look at her, उसको देखते हुए उन्होंने गला मोड़ा और फिर कहा, his expression वो, और फिर उनका जो भाव भंगिमा थी वो एक तरीके से डिसडेन की थी। Father turned his head and his head was rather thick neck, was on resting on the thick neck. His expression was one of disdain. गुस्से में नफरत, घृणा, ये सब भावना आती है डिसडेन, हताशा, निराशा, ये सारी भावना आती है डिसडेन शब्द में, disdain. So he looked at her, his expression was one of disdain. उनके चेहरे की जो भाव भंगिमा थी थोड़ी सी उसमें नफरत दिख रही थी। कब? जब इसने कहा कि जॉफ ने कहा कि इसने मैरी कैसी को देखा है। जब थोड़ी नफरत में देखने लगे तो जॉफ फिर से बोलता है, it is true, Geoff ने कहा। तब पिताजी क्या बोलते हैं? पिताजी का जवाब होता है, I once knew a man who had known Tom Finney. मैं एक ऐसे आदमी को जानता था जो टॉम फिनी को जानता था। Tom Finney is another great celebrity. His father said reverently to the television. Television को देखते हुए इज्जत पूर्वक, रेवरेंटली मतलब टू रेवर मतलब इज्जत करना, पूजा करना किसी की, और पूजा का अर्थ ऐसी वाली पूजा नहीं, पूजा का अर्थ इज्जत करना। I revere Mahatma Gandhi, I have great reverence for Subhash Chandra Bose, I have great reverence for Rani Lakshmibai. बहुत इज्जत करना, अत्याधिक इज्जत करना, उसे कहते हैं रेवरेंस। टू रेवर मतलब बहुत ज़्यादा किसी के लिए इज्जत करना, पूरे दिल से, तहे दिल से इज्जत करने को कहते हैं रेवरेंस। तो पिताजी तुरंत कहते हैं, I once had a man, knew a man who had known Tom Finney. Tom Finney नाम के व्यक्ति को जो एक जानता था, उसे मैं जानता था। टॉम फिनी को नहीं जानते थे, लेकिन टॉम फिनी को जानने वाले को ये जानते थे। और ऐसा कहते हुए टेलीविज़न की ओर बड़ी इज्जत से उन्होंने कहा, but what was it, but that was long time ago, लेकिन ये बहुत पुरानी बात है।
जॉफ ने कहा yes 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 you told us आपने बताया था हमें। Cassie might be that good someday हो सकता है। कैसी भी उतनी अच्छी हो। Better than that even he is the best कैसी हो सकता है? टॉम फिनी से भी बेहतर हो। Tom Finney was also a great celebrity football player हाँ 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 आपने बताया था, जॉफ ने कहा। फिर आगे होता है, Casey might be that good someday कैसे भी एक दिन उतना अच्छा हो जाएगा जैसा टॉम फिनी था। Better than that even he is the best उससे भी बेहतर हो जाएगा। वो तो सबसे अच्छा है। ये सब बयानबाजी चल रही है कैसे की, कैसे के बारे में सोफी की और जॉफ की।